नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज मैं कुछ ऐसे प्लांट्स की कटिंग लगाना बताऊंगी जो कि देखने में खूबसूरत तो होते ही हैं साथ साथ में वो खुशबू भी फैलाते हैं। आपके घर में, गार्डन में, आंगन में जहाँ भी ये पौधे लगे रहते हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू फैलाते रहते हैं। आपको कितना भी स्ट्रेस हो, कितनी भी प्रॉब्लम्स हो, अगर हम पेड़ पौधों के पास जाते हैं, वहाँ से अगर इस तरीके की भीनी भीनी खुशबू आती है ना तो सारा स्ट्रेस गायब हो जाता है। तो उन्हीं पौधों की आज मैं आप लोगों को कटिंग लगाना बताऊंगी। तो दोस्तों, वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को आप लोग शेयर भी करिएगा और चैनल पे न्यू है मेरे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब मैं इस तरीके की वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करूँ ना तो उसकी वीडियो आप लोग को सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले अगर दोस्तों बात करूँ, बहुत ही अच्छी खुशबू देते हैं हमारे मोगरा के प्लांट और इनको लगाना बहुत ही आसान है। एक छोटी सी स्टैम्प लेके थोड़ा सी मेच्योर होनी चाहिए। अगर आपको लगाना भी नहीं आता ना तो इसमें एरियल रूट्स निकले हुए होते हैं, वहीं से कट करके आप सैंड में लगाएंगे दोस्तों तो हंड्रेड परसेंट आपकी कटिंग लग जाएगी। और देख सकते हैं हमारे जो मोगरे का छोटा सा प्लांट है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हर एक स्टेम में इनकी कलियां आ रही है। और ये जहाँ भी लगे हुए होते हैं दोस्तों, इतनी अच्छी खुशबू, भीनी भीनी खुशबू रहती है, माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाता है। कहीं मतलब जितना भी स्ट्रेस होता है ना, ये पौधे जहाँ भी होते हैं उनके आसपास अगर हम घूमते हैं टहलते हैं ना तो बिल्कुल स्ट्रेस गायब ही हो जाता है। ये पौधा आप देख सकते हैं मैंने कटिंग से ग्रो किया था और दो तीन महीने पहले यानी विंटर में ही ग्रो किया था। अभी देख सकते हैं ये भी फ्लावरिंग करने लगे हैं। तो बहुत ही अच्छा और हैवी ब्लूमिंग वाले प्लांट होते हैं। आप इन्हें जैसे कि मैंने बताया बेल है, बेला भी नाम से बुलाया जाता है, तो इनको आप अगर दीवार के साइड लगा देते हैं तो ये दीवार पे ऊंचाई तक चढ़ जाते हैं। किसी चीज़ का अगर आप सपोर्ट दे देते हो तो बहुत आसानी से चढ़ जाएंगे। तो आप इन्हें भी ग्रो करना, आपके गार्डन में खुशबू फैलाते रहेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे दोस्तों हमारा है रात रानी, जिसको नाइट जैस्मिन के नाम से बोला जाता है। ये दोस्तों रात को खिलते हैं और रात में ही ये इतनी ही ज़्यादा खुशबू फैलाते हैं कि आप पूछो ही मत। एक मतलब वो नशे से हो जाता है। अगर जहाँ पर ये लगे होते हैं रात को जाते हैं तो इनकी अगर वैरायटी की बात करूँ तो ये दो कलर में आते हैं, एक वाइट एक येलो और ऑरेंज में। ये ऑरेंज वाला है, फ़िलहाल येलो में भी आते हैं। तो इनको भी हम कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। ये फ़िलहाल ज़मीन में लगा हुआ है जिसकी वजह से ग्रोथ बहुत अच्छे से हो रही है। फ्लावरिंग देख सकते हैं बहुत ऊंचाई तक इनकी जो हो रही है, हर एक स्टेम में फूल लगे हुए हैं। खुशबू तो आपको पता ही होगा, जो जो लोग गार्डनिंग करते हैं उनको पता है रात रानी की कितनी अच्छी खुशबू होती है।
बिल्कुल माइंड फ्रेश हो जाता है। कहीं भी अगर ये पौधा लगा हुआ होता है दोस्तों, बिल्कुल ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपको कोई प्रॉब्लम या कुछ स्ट्रेस वगैरह है। तो इन्हें आप ज़रूर लगाइएगा, मन बिल्कुल खुश हो जाता है अगर इस तरीके की भिनी भिनी खुशबू आसपास फैली रहती है, वो भी पेड़ पौधों की। तो इनको भी आप ज़रूर लगाइएगा, वो भी कटिंग से। नेक्स्ट यहाँ पे दोस्तों हमारा मधुमालती, जिसको हम झुमका बेल के नाम से भी जानते हैं, रंगकूर क्रीपर के नाम से भी जानते हैं, झुमका बेलिया के नाम से जानते हैं। बहुत से मतलब अपने अपने जो अकॉर्डिंग अपने एरिया का जो नाम रहता है बुलाते रहते हैं। तो इन्हें भी हम कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये गेट पर, बालकनी में कहीं भी दोस्तों इनको लगा देंगे या चढ़ा देंगे ना तो बहुत अच्छा सा कवर कर लेते हैं आपका बालकनी या गेट, बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये गेट पे लगा हुआ है, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, देख सकते हैं। और हेवी ब्लूमिंग करते हैं। इनकी वैरायटी की बात करूँ दोस्तों, ये वाली तो अच्छी लगती है। एक आते हैं डबल पेटल वाले, वो भी बहुत ही प्यारे खूबसूरत दिखते हैं। तो इनको भी लगा सकते हैं, जहाँ भी लगा होता है दोस्तों वहाँ मतलब ना खुशबू बिखेरते रहते हैं। धूप में नहीं, बस जहाँ छाँव रहती है वहाँ पे तो बिखेरते ही रहते हैं। तो इन्हें भी आप ज़रूर कटिंग से ग्रो करिएगा, बहुत ही खूबसूरत ये लगते रहते हैं। और जो नेक्स्ट हमारा दोस्तों वो है हमारा गंधराज यानी कि गार्डनिया। और ये फ्लावर वाइट कलर में ही खास करके आते हैं। ये भी खुशबू फैलाने वाले प्लांट होते हैं। अभी इस टाइम पे बहुत अच्छे से ब्लूमिंग हो रही है, बट गर्मी में थोड़ा सा केयर करना होता है, नहीं तो इनकी जो पत्तियां हैं या फूल हैं थोड़ी सी ये जल से जाते हैं। और देखिए तो रोज़ ही पेटल्स इनके रहते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। इनको ग्रो करने के लिए बस कटिंग एकमात्र सहारा है। तो आप इन्हें कटिंग के लिए एक मेच्योर स्टेम लेके सैंड सॉइल में लगा दीजिएगा। कटिंग लगाने के बाद दोस्तों आप रखिएगा छाँव में या सेमी सैंड में रखिएगा, फिर दोस्तों आपकी कटिंग हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाएगी। बहुत ही प्यारे लगते हैं और जहाँ भी ये लगा होता है दोस्तों वहाँ का माहौल खुशबूनुमा हो जाता है। तो बिना देरी के आप गंधराज को ज़रूर लगाइएगा। अगर हम मार्केट में लेने जाते हैं ना, थोड़ा सा ये महंगा मिलता है, बट अगर मैं बोलूँ तो एक बार इनको कटिंग से ग्रो करिए। कहीं भी लगे हो पेड़ जैसे, तो वहाँ से पाँच छः इंच की कटिंग लेके मेच्योर स्टेम लेके लगाएंगे दोस्तों ना, तो आसानी से ये लग जाएंगे। तो इनको भी ग्रो करना बहुत ही आसान है गंधराज को। जैसे नाम इनका गंधराज है, वैसे इनकी खुशबू भी रहती है। जहाँ भी लगे होते हैं ना आसपास के एरिया में इनकी खुशबू फैली ही रहती है। ख़ास करके इवनिंग और मॉर्निंग में स्पेशल करके ये फ्लावर खुशबू छोड़ते हैं। तो गंधराज को भी ज़रूर फ्रेंड्स आप लोग ग्रो करिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे दोस्तों जो हमारा प्लांट है वो है गुलाब। तो गुलाब की कोई भी वैरायटी हो, बहुत ही मतलब अच्छी इनकी खुशबू लगती है, चाहे वो हाइब्रिड हो, इंग्लिश हो। खास करके मैं बता दूँ दोस्तों तो जो देसी वाले होते हैं ना, उसमें ज़्यादा खुशबू आती है। इन सब में भी आती है, ऐसा नहीं है कि ये नहीं आती है, बट अगर मैं बात करूँ ज़्यादा खुशबू देने वाले गुलाब के बाद तो हमारे जो देसी वाले होते हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा मतलब खुशबू देते हैं। खिलने की अगर मैं बात करूँ तो खिलते भी रहते हैं हमेशा, उनकी मतलब कोई वो नहीं होता कि हाँ कि इनका टाइम जो होता है विंटर का होता है बाकी प्लांट्स के, रोज़ प्लांट के, लेकिन देसी वाले जो होते हैं हमेशा खिलते रहते हैं, खुशबू भी देते रहते हैं। और जो देसी गुलाब दोस्तों होते हैं, इनकी जो पत्तियाँ हैं, फूल हैं, ये सारे मेडिसिन के भी काम आते हैं। अगर आप लोगों को ग्रो करना है तो कटिंग से ईज़िली ग्रो हो जाते हैं। एक इनकी तो फ़िलहाल मैं बता दूँ, इनकी सारे स्टेम ग्रो हो जाती है गुलाब की, चाहे देसी चाहे हाइब्रिड हो। मैंने ग्रो किया है, कटिंग सक्सेस भी हुई है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि नहीं है। इनके सारी स्टेम और जल्दी रिजल्ट पाने के लिए न्यू स्टेम बेस्ट होती है इनकी। कटिंग आप जब भी लें अच्छे से मतलब होना चाहिए, कलम जैसे होता नहीं है पेन पेन की बात तो अलग है, कलम आती इनको कलम की तरह कट करके एलोवेरा जेल लगा के आप सैंड में लगा के साइड में रख दीजिएगा, आराम से लग जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे है फिलुमेरिया, ये भी दोस्तों हमारे गार्डन में खुशबू बिखेरते रहते हैं। अगर मैं फिलोमेरिया यानी चंपा की बात करूँ दोस्तों तो इनमें कई वैरायटी आती है, कलर भी आपको डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिल जाता है। तो सारे में खुशबू आती ही रहती है, जहाँ भी लगे होते हैं एक अलग सा माहौल रहता है। बिल्कुल क्या मैं बोलूँ, आप लोग को पता ही होगा जो लोग फील किए होंगे ये चीज़। तो आप इन्हें भी कटिंग से, फ़िलहाल कटिंग से ही लगती है, तो इनको भी आप ग्रो कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों हमारा ये बल्ब से ग्रो होता है, ये हमारा रजनीगंधा, ये भी बहुत अच्छे से खुशबू फैलाते रहते हैं गार्डन में। रेनी सीजन में खिलने का इनका वक्त होता है, तो अभी इनके अगर बल्ब ग्रो करना चाहते हो तो ग्रो कर सकते हैं। फिर देखिएगा दोस्तों, मैं एक चीज़ आप लोगों को बता दूं, जब भी आप बल्ब वाले प्लांट लगाएं थोड़ा मैच्योर और बड़े लीजिएगा ताकि जल्दी से इनकी ग्रोथ हो सके। नेक्स्ट यहाँ पे है हमारा दोस्तों कनेर का प्लांट है। तो कनेर भी खुशबू फैलाते रहते हैं, खुशबूदार प्लांट है, फूल भी पूजा के काम आते हैं। तो अगर आपको लगाना है तो ये आप लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन है। कनेर की बात करूँ तो ये कई वैरायटी में रहते हैं, petal, multiple petal, single petal में भी रहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा दोस्तों हमारा मधुकामिनी। और मधुकामिनी की बात करूँ दोस्तों तो ये तो बहुत ही ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग करते हैं। जैसे हैवी ब्लूमिंग करते वैसे खुशबू भी फैलाते रहते हैं। इवनिंग के टाइम में जहाँ भी पौधा लगा रहता है और आसपास में कहीं भी मतलब अगर टहलो घूमो या कुछ भी करो, इतना अच्छा मतलब फ्रेशनेस फील होता है ना कि पूछो ही मत। तो कहीं भी अगर इनकी आपको टहनियाँ छोटी सी मिले तो ज़रूर ग्रो करिएगा। और ये देख रहे हो आप जो भी हाइब्रिड वाली है दोस्तों, इसमें कि मेरे पास देसी वाले भी है, हाइब्रिड भी है। तो अगर इस तरीके की हैवी ब्लूमिंग चाहिए तो हाइब्रिड वाला बेस्ट मैं मानती हूँ, हाइब्रिड वाला लगा सकते हैं हम। देसी भी करती है बट इतना ज़्यादा नहीं करती है, तो इनको तो हम कटिंग से ग्रो ही कर सकते हैं। सो दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो। कुछ ऐसे महकने वाले पौधे, खुशबू फैलाने वाले पौधों को जिसे आप कटिंग से ग्रो कर सकते हो आसानी से। I hope दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब मैं इस तरीके की वीडियो आप लोग के साथ शेयर करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो, नए प्लांट, नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Happy gardening.